फ़िल्म संजू जो रिलीज हुई है उसके बाद मैंने एक रिव्यू किया और आप सभी लोगों ने उसको काफ़ी देखा, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन बड़ी रोचक बात यह है कि फ़िल्म संजू का क्रिटिसिज्म कम और इस फ़िल्म के बाद संजय दत्त को लेकर क्रिटिसिज्म ज़्यादा हो रहा है कि इस फ़िल्म में आ, संजय दत्त की बहुत सारी चीज़ें नहीं दिखाई गई हैं, बहुत सारी चीज़ों को छुपा लिया गया है, संजय दत्त की जो बुराइयाँ हैं उनको नहीं दिखाया गया है। इस फ़िल्म में संजय दत्त की बुराइयाँ तो छोड़िए, संजय दत्त की अच्छाइयाँ भी नहीं दिखाई गई हैं। अगर लोग बात कर रहे हैं तो संजय दत्त बहुत ज़बरदस्त चैरिटी करते हैं, कितने लोगों को पता है। एक ऑटो वाला जिसकी माताजी की तबीयत खराब थी, उनकी माताजी के सारे खर्चे संजय दत्त ने दिए बगैर आ, कोई पुश या फोर्स किए, बस उनको इमोशंस आ गए, उन्होंने कर दिया ऐसा। और वो ऑटो वाला मुंबई में ऑटो चलाता है, संजय दत्त के सारे फोटोज और पोस्टर्स लगाकर अपने ऑटो में। सुनामी 2004 में आया, उसके लिए बाकायदा एक सुनामी कॉन्सर्ट किया संजय दत्त ने। तो संजय दत्त जो है वो एक ऐसे इंसान है जो हमेशा लोगों की मदद के लिए जाते हैं, वो भी इसमें नहीं है क्योंकि संजय दत्त अपनी चैरिटी नहीं दिखाना चाहते हैं। खैर, अब बात फिल्म की। अब फिल्म वास्तविकता से कितना नज़दीक है कितना नहीं है, इसको समझने के लिए ये देखना ज़रूरी है कि इसके जो कैरेक्टर्स हैं वो क्या वाकई में हैं या नहीं है, वो कितने रियल हैं। इसमें पाँच कैरेक्टर्स मेरे हिसाब से रियल हैं। कि तो पहला कैरेक्टर जो रियल है वो है Vicky Kaushal का। Vicky Kaushal का जो कैरेक्टर है उसका फिल्म में नाम है कमलेश कन्हैयालाल कपसी यानी कमली। ये बेसिकली संजय दत्त के एक बहुत अच्छे फ्रेंड हैं जिनका नाम है PARESH Ghelani और संजय दत्त इनको प्यार से परिया बोलते हैं। और ये वो फ्रेंड है संजय दत्त के जो हमेशा अच्छे बुरे वक्त में संजय दत्त के साथ रहे। और जैसा फिल्म में दिखाया गया, जब Nargis जी की तबीयत खराब थी, अमेरिका में थी, तब से ही संजय दत्त के ये क्लोज हैं PAREsh Ghelani, बल्कि कहा जाए इस फिल्म के कमली। और जैसा इस फिल्म में दिखाया गया, वो विदेशों में सेटल हैं, लॉस एंजल्स में रहते हैं, उनकी कई IT companies हैं और काफ़ी बढ़िया एंटरप्रेन्योर हैं। इतना ही नहीं, आ, आपको याद होगा वो शॉर्ट फिल्म में एक शॉट है जब संजय दत्त जेल से रिलीज होते हैं और लाल जैकेट पहन के आने को फिल्म में कहा गया है, Vicky Kaushal को कहा गया है। अगर आप ध्यान से देखें, जब फरवरी 2016 में संजय दत्त जेल से निकल रहे होते हैं तो वहां पर एक व्यक्ति खड़ा रहता है लाल रंग की शर्ट पहनकर इनको लेने के लिए, और वही है PAREsh Ghelani. तो कई सारी चीजें मिलती हैं, ये रियल कैरेक्टर है और हमेशा ये संजय दत्त के नजदीक रहे। खैर, दूसरा कैरेक्टर जो रियल है विनी डायस, Anushka Sharma. कहा जा रहा है ये फिक्टिशियस कैरेक्टर्स है, लेकिन अगर आप ध्यान से समझें, फिल्म की पटकथा देखें तो ये राजू हिरानी का कैरेक्टर है। यस, फिल्म के डायरेक्टर और राइटर राजू हिरानी। कैसे? क्योंकि जैसा फिल्म में बताया गया है वैसे ही असल जिंदगी में, मैंने पढ़ा है कहीं पर, राजू हिरानी को मान्यता ने यह ऑफर दिया था कि आप संजय के ऊपर फिल्म बनाएं।
उन्होंने रिजेक्ट कर दिया था। उन्होंने कहा उनकी अलग दुनिया, मेरी अलग दुनिया है। लेकिन फिर एक बार संजय दत्त से उनकी बातचीत हो रही थी और संजय दत्त ने ऐसे ही उनसे बोला, बड़े परेशान थे संजय दत्त, कई सारी चीज़ें बोली, ऐसा मैंने पढ़ा है कहीं। तो उन्होंने कहा यार ये तो बड़ा ज़बरदस्त कैरेक्टर है, इसके ऊपर तो फिल्म बननी चाहिए। और जैसा कि फिल्म में हुआ है, बाकायदा इन्होंने भी संजय जो बोल रहे हैं वो सही है कि नहीं, उसके ऊपर इनके हर कॉन्टैक्ट, हर व्यक्ति, हर दोस्त से मुलाकात की, बातचीत की, ये समझने की कोशिश की कि संजय सही बोल रहे हैं या झूठ बोल रहे हैं। फिर उसके बाद ये जो फिल्म के प्रोड्यूसर हैं विधु विनोद चोपड़ा, उनके पास गए। उन्होंने भी कहा नहीं यार ये सब हॉगवॉश है। लेकिन जब रिसर्च करनी शुरू की तो देखा हाँ यार ये तो बात सही है, ये तो बात सही है कि ये आदमी सड़क पे रहा है, ये बात एकदम सही है कि कैसे इसके पास पैसे नहीं थे, ये बात एकदम सही है कि किस तरीके से ये आ, मतलब अपने जूतों में ड्रग्स लेके गया है। ये तो बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर, मतलब ऐसे कैरेक्टर दिखाई नहीं देते। और ये बात भी सही है किस तरीके से इसके ऊपर क्या क्या एलिगेशंस लगे। तो इन सबने रियलाइज किया कि हाँ ये तो एक अच्छा फिल्मी मटेरियल है। तो मेरे को लगता है विनी डायस, Anushka Sharma का जो रियल कैरेक्टर है वो बेसिकली राजू हिरानी। खैर ये मेरी अपनी राय है। आ, तीसरा कैरेक्टर Paresh Rawal, Sunil Dutt साहब। Sunil Dutt साहब से मेरी भी मुलाकात हुई, मैंने आपको बताया था और अपने लास्ट वीडियो में। और दत्त साहब ने जो समर्थन दिया है संजय दत्त को और जो ताकत दी है वो अद्भुत है। वो जैसा कि Paresh Rawal ने दिखाया कि वो बड़े फ्रेंडली फादर नहीं है, लेकिन बहुत इमोशनल फादर है। एक आपको कोटेशन देना चाहूंगा, एक किताब लिखी थी और ये किताब नम्रता दत्त ने लिखी थी, जो संजय दत्त की बहन है, Mister and Mrs Dutt memories of appearance. उसमें बाकायदा उन्होंने जिक्र किया है कि Sunil Dutt साहब ने कहा कि मैं कैसे सो सकता हूं जब संजय इतनी ठंडी जमीन पर आ, ऐसी कंडीशंस में सो रहे हैं, इतनी ठंड में तो मैं कैसे सो सकता हूं। और वैसे ही हमने फिल्म में भी देखा। तीसरा कैरेक्टर जो रियल है इसमें वो है Manyata Dutt का, जो Dia Mirza प्ले कर रही हैं। Manyata Dutt को लेकर बहुत सारी बातें की जाती हैं, लेकिन सच्चाई यह है कि Manyata Dutt आज की तारीख में संजय दत्त का बहुत बड़ा पिलर ऑफ स्ट्रेंथ है। संजय दत्त एक बहुत इमोशनल आदमी है और Manyata Dutt का आपको याद होगा एक इंटरव्यू जिसमें उन्होंने कहा था कि संजय को यूज करने वाले लोग हैं, फेयर वेदर फ्रेंड्स हैं, और संजय बेसिकली मैंने उन सारे लोगों को दूर कर दिया है। संजय दत्त की बताया जाता है कि लाइफ में जो अब डिसिप्लिन आया है उसकी वजह Manyata Dutt है, और जो कुछ भी जिसके थ्रू भी वो निकले हैं उसमें एक बहुत बड़ा पिलर ऑफ स्ट्रेंथ है। और जो आखिरी कैरेक्टर है वो है Nargis जी का। इसके लिए तो कुछ कहा ही नहीं जा सकता। और Nargis जी की बात अगर की जाए तो ये वो कैरेक्टर है जो फिल्म में जैसा दिखाया, और सच्चाई ये है कि फिल्म में जो एक चीज़ दिखाई है वो बड़ी गौर करने वाली बात है, किस तरीके से जब Nargis जी वापस आई तो Sunil Dutt साहब के लिए वो बहुत, मतलब वो उन दोनों में जो लव एंड अफेक्शन था वो बहुत ज़्यादा था, और उन्होंने बाकायदा उनके टेप्स रिकॉर्ड किए थे और फिर वही टेप संजय दत्त को सुनाया एक बार उन्होंने। और कहा यह जाता है, कहीं किसी बायोग्राफी में मैंने पढ़ा कि संजय दत्त Nargis जी की इंतकाल के बाद रोए नहीं, लेकिन जब वो टेप सुना उन्होंने तब वो रोने लग गए और तभी से उनके अंदर ट्रांजिशन आया, वो चेंज आया। तो फिल्म में कुल मिलाकर कहा जाए तो ये हकीकत है, फिल्म का ये है रियलिटी चेक। और फिल्म वाकई में अगर देखा जाए तो क्रिटिसिज्म तो बहुत हो रहा है, लेकिन सच्चाई यह है इस बात को लेकर कि हर इंसान उसमें बहुत सारी खूबियां होती हैं। जैसे मीडिया को लेकर इसमें बात की जा रही है तो जाहिर सी बात है मीडिया के लिए भी इंट्रोस्पेक्शन का वक्त है, मीडिया को भी सोचना पड़ेगा। अगर फिल्म में कुछ कहा गया है तो जाहिर सी बात है संजय दत्त के कंसल्टेशन के बाद कहा गया है, तो उससे वो अफेक्टेड है। तो मीडिया को भी इंट्रोस्पेक्ट करना पड़ेगा, समझना पड़ेगा, क्योंकि कहां आपकी एक कलम से कहां किसके जीवन में क्या परिवर्तन आ जाए आपको नहीं पता है। कई रिस्पॉन्सिबल मीडिया है और कई इररिस्पॉन्सिबल है, इररिस्पॉन्सिबल वालों को सीखना चाहिए। Thank you very much friends.